जोत्पूर से समय की बड़ी ख़वर आपको बता दे जोत्पूर के मिराज वाइसकोप सिनेमा हॉल की बड़ी लापरवाई सामने आई है मूवी के दोरान सिनेमा हॉल में पीओपी छट गिर गई है गनीमत रही कि पीओपी छट जिस जगे गिरी वहाँ कोई दर्शक नहीं बैठा था इसलिए बड़ा हाथसा टल गया है इसके चलते सिनेमा हॉल में भगद्यण मच गई दर्शकों में बच्चे भी शामिल है हाला कि किसी के हतायत होने की ख़बर नहीं है हाथसे के चलते 20 मिनट तक मूवी भी रोकनी पड़ी इस गटना ने सिनेमा हॉल की सुरक्षा द्यवस्था पर भी सवाल खड़े कर दिये मिराज बाइसकोप सिनेमा हॉल की बड़ी लाफरवाई सामने आई है सिनेमा हॉल में मूवी के दौरान ये पीओ पी छत गिरी गणिमत रही के हाथसे में किसी के हाता हात होने की ख़बर नहीं है 20 मिनट तक मूवी भी रोकनी पड़ी मूवी रेखने का प्रोग्राम बन गया था तो मैं मिराज बाइसकोप तो हम लोगोंने सत्य परेम की कथा जो अभी नहीं लगी है हमने उसका टिकल करा है साड़े चार बजे का शो था हम लोग अंदर गए मूवी स्टार्ट होई हम लोग बैठे आराम से तब तक आदे गं कि इत्ती जोर से आवाज आई कि हम लोगोंने जैसे देखा तो पता लगा कि उपर की जो चछत है वो नीचे गिर गए उस सीट के नीचे इत्ती जोर से भागा दोड़ी हो लोग जोर जोर से चलाने लगे और हम लोग ये एक बार डर गए लोग गिता चला लगी कि जो भी मूवी हौल का स्टाफ था वो आगाया मूवी को पॉस्ट कराया लाइटे लगाई और देखने लगे कि क्या हुआ वो तो अच्छा हुआ कि जहां पर वो दिवार गिरी उसके नीचे पर बैठा हवा नहीं था क्योंकि अगर वहां को होता तो डेफिनेटली उसको हैड सिनेमा हॉल में मूवी के दौरान ये पी-ओ-पी छद गिरी गनीमत रही कि महाँ पर उस समय कोई दर्शक नहीं बैठा था बीस मिनट तक इस हाथ से के बाद मूवी भी रोकनी पड़ी और घटना ने कई सुरक्षा से सम्बंदित सवाल यहां पर खड़े कर दिये हैं तो घटना ने कई बड़े सवाल खड़े कर दिया यहां पर मिराज बाइसकोप सिनेमा हॉल की लापरवाही कि गनिमत रही के हाथ से की बाली जगे पर कोई बैठा नहीं था नहीं तो बड़ा हाथ सा हो सकता था और सिनेमा हॉल की पी योपी शद गिर गई मूवी के दौरान और इस खबर पर इस हाथ से के वक्त एक चश्मदीद और एक जो दर्शक वहां पर मौजूद थी वह मारे साथ जुड़ गई है उनसे जानने थे किस वक्त ही यह हाथ सा हुआ और क्या महोल उस्तमें बना आप मिरी वाद सुन पा नहीं है हाँ मैं आपसे यह जाना चाहरा हूँ कि जब आप सिनेमा हॉल में बैठी थी किस समय यह हाथ सा हुआ उस समय किस तरीके का महौल हो गया था महाँ पर नहीं पर आपसे यह किसी के ओपर नहीं खिरी वह किसमत चीज़ बार बड़ी लापरवाई थी वाय। उसके बहुत बढ़ा हिस्सा था वो प्योपई की छफ़त का है आध All I liked असके बांद क्या यह जो सिनेमा यहाल के लोग थे मनें तो तो दर्शक को ने यह सवाल।क्षि안 कि कि आखिर ऐसी चुंक क्यों ये लापरवाही क्यों हिं आखिर उनका कोई जवाब आया तो नोर्मल थे बिल्कुल नॉर्मल थे तो किसी ने शिकायत करी कि आखिर इस तरह के लापरवाही हुई कोई हताहात भी उसकता था तक गटना के अंदर लोगों ने बोला बड़ जी कारी थी लोगों नी सिबार पर उनने कोई आश्चन अभी तब नहीं लिया है चलिए ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद हमार साथ जुड़ने के लिए और आप देख सकते हैं इस तरह की लापरवाई बड़ी लापरवाई जहां सिनेमा हौल में हुई उसके बाद बिलकुल नॉर्मल रहे मिराज बाइसकोप सिनेमा हौल की वारदात है जहां पर ये लापरवाई हुई पी ओपी की एक छट गिर गई गनीमत ये रही कि वहाँ पर उस समय कोई दर्शक नहीं बैठा था लेकिन लापरवाई की बावजूद चश्मदीद ने जैसा बताया कि वहाँ पर लोगों ने शिकायत करी लोगों ने हंगामा किया लेकिन जो सिनेमा हौल प्रशासन था वो पूरी तरह से नॉर्मल था तो यह कई न कई बड़ी लापरवाई है बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए तो कई बड़े सवाल मिराज बाइसकोब की सुरक्षा व्यवस्ता को लेकर यहां पर खड़े हो रहे हैं लोग सिनेमा हौल पाूँचते हैं उनकी सुरक्षा के कोई इंतलमा वहां नहीं होते हैं इस तरह का बड़ा हाथसा होता है गनिमत यही रहती है कि कोई हताहत नहीं होता लेकिन कहीं न कहीं संजीदगी से गंबीरता से इस मामले को लेने की आवशक्ता थी लेकिन जैसा कि सेश्मदीद ने बताया कि सिनेमा हॉल के जितने भी स्टाफ था मां के मैनेजर थे वो बहुत नॉर्मल थे उनको ये रोज की घटना लग रही थी किसी ने इस पर संग्यान नहीं लिया जब तक दर्शक मां रहे बस सिटिंग को चेंज कर दिया गया तो ये बड़ी लापरवाही सिनेमा हॉल में मूवी के दौरान हुई जहां पर एक पी ओपी की छद गिर गई तो मिराज भाई स्कोप सिनेमा हॉल की एक घटना है जहां पर मूवी के दौरान पी ओपी की छद गिरी है